दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री madan lal khurana का देर रात निधन हो गया। साल उन्नीस सौ छत्तीस में जन्मे खुराना लंबे समय से बीमार चल रहे थे। दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। बताया जा रहा है शनिवार रात ग्यारह बजे उन्होंने अपने आवास पर अंतिम सांस ली। madan lal khurana के बेटे हरीश खुराना ने ट्विटर के जरिए ये जानकारी दी। खुराना को साल दो हज़ार ग्यारह में ब्रेन हेमरेज हुआ था। इसके बाद से ही उनकी सेहत खराब चल रही थी। madan lal khurana का जन्म पाकिस्तान के फैसलाबाद शहर में पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ छत्तीस को हुआ था। नब्बे के दशक में दिल्ली का शेर कहे जाने वाले madan lal khurana ने दिल्ली में bjp को खड़ा करने में अहम भूमिका निभाई है। खुराना साल उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर साल उन्नीस सौ छियानवे तक दिल्ली के मुख्यमंत्री के पद पर रहे और वो राजस्थान के राज्यपाल पद पर भी रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्विटर पर madan lal khurana को याद किया। कई bjp नेताओं और केंद्रीय मंत्रियों ने ट्विटर पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। bjp अध्यक्ष अमित शाह, कपड़ा मंत्री स्मृति ईरानी, विज्ञान एवं तकनीक मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन और संसदीय मामलों के राज्य मंत्री विजय गोयल ने भी ट्वीट करके उनके निधन पर दुख जताया। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने भी उनके निधन पर दुख व्यक्त किया है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भी अपनी संवेदनाएं व्यक्त की। उन्होंने ट्विटर के जरिए जानकारी दी कि राजधानी में दो दिन का शोक घोषित किया गया है। madan lal khurana पिछले कुछ साल से ब्रेन स्ट्रोक की वजह से कोमा में थे। डॉक्टर लगातार उनका इलाज कर रहे थे। इसी साल अगस्त में उनके बड़े बेटे विमल खुराना का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया था। बीस अगस्त दो हज़ार पाँच को उन्हें अनुशासनहीनता के कारण bjp ने पार्टी से निकाल दिया। खुराना अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में संसदीय कार्य मंत्री भी रहे थे। साल दो हज़ार चार में उन्होंने सक्रिय राजनीति से खुद को अलग कर लिया, लेकिन कुछ साल बाद उन्होंने राजनीति में वापसी की थी। वो आर एस एस के सक्रिय सदस्य भी रहे। ऐसा एक से अधिक बार हुआ जब madan lal khurana को अपनी ही पार्टी से निलंबित कर दिया गया। साल दो हज़ार पाँच में खुराना ने गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री और मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पद से हटाने की मांग कर दी थी, जिसके बाद पार्टी ने उन्हें अनुशासनहीनता के कारण निलंबित कर दिया। तब bjp प्रवक्ता रही सुषमा स्वराज ने कहा था कि खुराना ने पार्टी के मुद्दों को सार्वजनिक रूप से उठाया, इसलिए उन्हें निलंबित किया गया। खुराना को छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित किए जाने के फैसले का पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने खुलकर विरोध किया। खुराना के निष्कासन के बाद उनके समर्थन में दिल्ली के केवल तीन विधायक आए थे, जिसके बाद लग रहा था कि वो पार्टी में अलग थलग हो जाएंगे, लेकिन एक दिन बाद ही पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने खुराना का पुरजोर समर्थन कर दिया।
दिलचस्प बात यह है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के बंटवारे के बाद madan lal khurana का परिवार भारत आ गया था। तब खुराना महज बारह साल के थे। उनका परिवार दिल्ली के कीर्ति नगर की रिफ्यूजी कॉलोनी में रहता था। खुराना ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के किरोड़ीमल कॉलेज से ग्रेजुएशन पास की थी। उनके निधन से सियासी गलियारों में शोक छा गया है। दिल्ली के गढ़ में bjp के लिए दहाड़ने वाले madan lal khurana को दिल्ली का शेर भी कहा जाता है और आज दिल्ली का ये शेर दुनिया को अलविदा कह गया है। Bureau report, E T V Bharat.